नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. आमतौर पर जब सरकारें बदलती हैं तो कई बार नई सरकार पिछले सरकार के कामों की जांच कराती है। कई बार तो मैनिफेस्टो में भी इस तरीके की चर्चा होती है या कहें कि चुनावी वायदों में ये बात होती है कि जो पिछली सरकार ने गड़बड़ियां की हैं उनकी नई सरकार आने पर जांच होगी। आमतौर पर विपक्ष ये बात कहता है, लेकिन उत्तराखंड में थोड़ा उल्टा हुआ है। उत्तराखंड में जिस सरकार ने पांच साल तक काम किया है वही सरकार रिपीट हो गई 2022 के विधानसभा चुनाव में। ये बात अलग है कि 2017 से 2022 तक बीजेपी ने तीन मुख्यमंत्री उत्तराखंड को दिए, लेकिन जो आखिरी मुख्यमंत्री पिछली सरकार के थे, बीजेपी सरकार के पुष्कर सिंह धामी, वही नई जो चुनी हुई सरकार आई उसके भी मुखिया हैं। dhan Singh Rawat उत्तराखंड भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं। पिछली सरकार में भी उनका कद बड़ा माना जा रहा था और इस सरकार में भी उनकी हैसियत हम सबको मालूम है। एक बड़े नेता के रूप में खुद डॉक्टर dhan Singh Rawat उभर कर सामने आए हैं। पिछली सरकार के दौरान भी डॉक्टर dhan Singh Rawat के पास सहकारी जैसा महत्वपूर्ण विभाग था जो इस सरकार में आने के बाद भी बरकरार रहा। लेकिन फिर भी सरकार यानी पुष्कर सिंह धामी साहब ने पिछली सरकार के कार्यकाल में गड़बड़ियों की जांच के आदेश दे दिए हैं। गड़बड़ियां सहकारी बैंकों में हुई थी, भर्तियों में गड़बड़ झाला होने का अंदेशा सरकार को है। वास्तव में पिथौरागढ़, देहरादून और नैनीताल सहकारी बैंक में चतुर्थ श्रेणी या फोर्थ क्लास के लिए पद सृजित किए गए। उनकी जो वर्किंग थी उस फाइल को आगे बढ़ाने को लेकर काफी महत्वपूर्ण फैसले हो चुके थे। अब इस बात की चर्चा हो रही थी कि किस-किस को कहां-कहां तैनाती दी जानी है, लेकिन इससे ठीक पहले ही सरकार ने इन भर्तियों पर रोक लगा दी, यानी कि अपने ही कार्यकाल में गड़बड़ झाले की जांच मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने करनी शुरू कर दी है। दो अधिकारियों को जांच का जिम्मा दिया गया है। सहकारी सचिव डॉक्टर मीनाक्षी सुंदरम साहब ने आदेश जारी किया है और नीरज बेलवाल जो कि उपनिबंधक हैं सहकारी समितियां कुमाऊं के, और मगन सिंह सैनी साहब हैं, मान सिंह सैनी साहब हैं जो उपनिबंधक हैं गढ़वाल के, इन दोनों को जांच की जिम्मेदारी दी गई है और 15 दिन तक इन दोनों महानुभावों को जांच रिपोर्ट डॉक्टर मीनाक्षी सुंदरम साहब को प्रस्तुत करनी है।
अब बात यहां पर यह आती है कि एक सरकारी सिस्टम में छोटे से छोटा काम करने के लिए भी आमतौर पर वरिष्ठ अधिकारियों की मंजूरी लेनी पड़ती है। हर अधिकारी के अधिकार सीमित होते हैं, यानी अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर का अगर कोई मामला होता है तो अपने उच्चाधिकारियों से मंजूरी लेनी होती है। भर्ती प्रक्रिया एक ऐसी व्यवस्था है जिसकी मंजूरी शासन के उच्च स्तर के साथ-साथ मंत्री या मुख्यमंत्री के अनुमोदन के बिना नहीं की जा सकती। तो बड़ा सवाल यहां पर यह है कि वो कौन से अधिकारी थे जिन्होंने ये चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्तियां निकाली, या अगर भर्तियां निकाल भी दी तो गड़बड़ झाला हो गया। गड़बड़ झाला किस तरीके से हुआ है ये जांचने की अब कोशिश सरकार कर रही है। उम्मीद है कि इसकी जांच रिपोर्ट 15 दिन के भीतर आ जाएगी और जो भी जिन पर भी आरोप हैं, अगर उन पर आरोप सिद्ध हो जाते हैं तो सरकार वास्तव में अपनी कमीज को साफ बताने की कोशिश जरूर करेगी। लेकिन हकीकत यह है कि सहकारी बैंकों में बैकडोर से भर्ती प्रक्रिया लंबे समय से जारी रही है और कई बार विवादों में यह भर्ती प्रक्रिया आती हुई भी नजर आई है। क्या अब उन तमाम भर्तियों पर भी सरकार जांच की दिशा में आगे बढ़ सकती है जो बैकडोर से एंट्री करने के आरोपों में फंसे हुए हैं या जिन अधिकारियों ने बैकडोर से एंट्री कई अभ्यर्थियों की करवाई है? देखना यह बहुत महत्वपूर्ण होगा कि पुष्कर सिंह धामी ने जिस मंशा के साथ इस जांच को इनिशिएट किया है, क्या वाकई में उसी मंशा से अधिकारी जांच करते हैं या फिर जांच में भी कोई गड़बड़ झाला करके निकल जाते हैं। थोड़ा सा इंतजार करना होगा, 15 दिन में जब जांच रिपोर्ट आएगी तो पता चलेगा कि वास्तव में हकीकत क्या है। वैसे कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जिन लोगों की भर्ती की जानी थी उसमें शायद कुछ ऐसे लोग छूट गए जिनको एडजस्ट किया जाना था और अब उन्हीं को एडजस्ट करने के नाम पर पुरानी भर्तियों को हो सकता है निरस्त कर दिया जाए और नए सिरे से भर्ती करके नए लोगों को इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाए। तो अब देखेंगे आने वाले कुछ हफ्तों में क्या-क्या बातें नई सामने आती हैं। लेकिन ये बड़ी बात है कि अपनी ही सरकार के कार्यकाल में जो गड़बड़ियां हुई हैं उसकी भी जांच कराने से पुष्कर सिंह धामी पीछे नहीं हटे हैं। साथियों, आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी। जाने से पहले आपसे आग्रह, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए और अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।